हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो नीचे में लाल बटन होगा, उसको दबाकर subscribe कर दे ताकि ऐसे वीडियो आपको हमेशा मिलता रहे। तो आज हम इस वीडियो में हम बताएंगे, आप लोग में से मैक्सिमम लोग यंग पर्सन ही होंगे, यंग स्टूडेंट्स ही होंगे और छोटे बच्चे भी हो सकते हैं। इस वीडियो को आप मोटिवेशन वीडियो के लिए देख रहे हैं, लेकिन हम बताना चाहते हैं आप बहुत सारे channel पे जाते होंगे, बहुत सारे वीडियो देखते होंगे और बार-बार आप मोटिवेशन वीडियो देखने के लिए आप यूट्यूब channel का यूज करते हैं, यूट्यूब पे आ जाते हैं और उन लोगों को, उन लोग का जो अच्छा अच्छा स्पीकर है जिसका views subscribe ज़्यादा है उन लोगों का वीडियो देखते हैं। तो हम आपको यही बताना चाहते हैं कि आप बार-बार एडिक्शन की तरह, जिस तरह पॉर्न एडिक्शन हो जाता है, उसी तरह वीडियो मोटिवेशन वीडियो देखने का आपके अंदर मोटिवेशन आ जाता है और आप एडिक्शन हो जाते हैं। आपको पता नहीं चलता है, धीरे-धीरे वो एडिक्शन में हो जाता है। जैसे मैक्सिमम लोग एस्पिरेंट्स होंगे, जो छात्र होंगे, वो अक्सर कुछ बड़ा अचीवमेंट करने के लिए वो अच्छे-अच्छे वीडियोस देखते हैं। जैसे कोई छात्र होगा जो यूपीएससी और पीसीएस ऑफिसर बनने के लिए सोच रहा होगा, तो उसके, उससे रिलेटेड वो वीडियो देखने के लिए, मोटिवेशन पैदा करने के लिए जो सिलेक्टेड ऑफिसर है वो जिस तरह उन्होंने इंटरव्यू देने का काम किया है, वो अपना वर्क एक्सपीरियंस शेयर करते हैं अपने वीडियो के द्वारा। तो उन लोगों का वीडियो देखने के लिए अलग-अलग channel पे चल जाते हैं और वहाँ से आप मोटिवेशन लेते हैं और ये आप रोज़ करते हैं। जैसे मुखर्जी नगर है, वहाँ पर यूपीएससी की तैयारी करवाने का नंबर वन कोचिंग सेंटर रहता है। बहुत अच्छी अच्छी कोचिंग सेंटर है, वहाँ पर बहुत दूर दूर से बहुत सारे लड़के लोग जाते हैं और तैयारी करते हैं। तो वहाँ का बहुत सारे कुछ ऐसे पर्सन हैं जो यूट्यूब, youtuber हैं और वहाँ का स्पेसिफिक रीजन का वो लोगों को स्टूडेंट्स से इंटरव्यू लेकर और बहुत सारे हॉस्टल का भी वो रिव्यू देते हैं अपने वीडियो के माध्यम से। तो वहाँ उस लड़के का सिर्फ वीडियो देखने के लिए बहुत सारे एस्पिरेंट्स हर रोज़ उसके channel पर जाकर वीडियो देखते हैं और उसके अंदर, छात्र के अंदर तो यूपीएससी की तैयारी करने के लिए उसके अंदर आग तो लगी है, लेकिन उसको पता ही नहीं है कि समय हम बर्बाद कर रहे हैं दूसरे की वीडियो देखकर। और बहुत सारे लोगों का, बहुत सारे टॉपर का भी वीडियो देखते हैं और उसी की वीडियो को देखकर वो मोटिवेट होते हैं और रोज़ बुक नाम अपना लिस्ट में नाम लिखते हैं और देखते रहते हैं कि कौन सा टॉपर क्या बोला, और वो एक पर टिका नहीं रहता है, उसको पता ही नहीं होता है और बार-बार अलग-अलग टॉपर का वीडियो देखते रहते हैं और उसी ट्रैप में, उसी जाल में फंस जाते हैं, जिसकी वजह से उस जाल से बाहर निकलना बहुत ही कठिन हो जाता है और लोगों को लगता ही नहीं है जो एस्पिरेंट है। और बाकी दूसरा जो एस्पिरेंट है जो एक पर फोकस किया और उसी को लेकर आगे बढ़ रहा है, वो अपना सिर्फ ऑब्जर्वेशन और अपना एक्सपीरियंस किया और अपने रास्ते पे काम किया, अपने जो पढ़ाई के प्रति जो रूटिंग है उस पे काम करने की कोशिश किया, जिसकी वजह से उनको सफलता होने की गारंटी उससे अधिक हो जाता है जो बार बार मोटिवेशन वीडियो देखने के लिए वीडियो देखते हैं। जो भी टॉपर लोग का है उसका ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देखते हैं। जो अच्छे अच्छे टीचर है, आज अक्सर यूपीएससी एस्पिरेंट में बहुत सारे ऐसे टीचर लोग हैं जिनका नाम काफ़ी चर्चे में होते हैं। जैसे हम नाम बताना नहीं चाहते हैं, आपको समझना चाहिए जो आप यूपीएससी एस्पिरेंट है, जो कि मुखर्जी नगर के रीजन में जो भी अच्छे अच्छे टीचर पढ़ाते हैं वो अब यूट्यूब channel पे भी अच्छे अच्छे वीडियोज़ डाल रहे हैं, वो कोई कतई गलत बात नहीं है। लेकिन यूपीएससी एस्पिरेंट क्या कर रहे हैं, उसके वीडियोज़ बार बार देख रहे हैं नॉलेज करने के लिए। लेकिन जो टीचर है, जो ट्रेनर है, वो अब क्या कर रहे हैं, अलग अलग बात कर रहे हैं। जो सब्जेक्ट से, जो हिस्ट्री है, जो पॉलिटी है, उसका कम बात कर रहे हैं क्लास में भी और यूट्यूब के वीडियोज़ पर भी, और बस कुछ ऐसी बात कर रहे हैं जिससे सिर्फ मोटिवेशन आए, जिसका कोई आउटपुट नहीं है। आप उस चीज़ को आप क्लास में, एग्ज़ाम हॉल में जाकर वो चीज़ लिख सकते हैं, लेकिन क्या कर सकते हैं आप, बस उससे मोटिवेशन हो सकता है। मोटिवेशन सिर्फ आपको पता होना चाहिए, मोटिवेशन कुछ देर के लिए रहता है। आप जब वीडियो देख रहे होते हैं तभी तक आपको मज़ा आता है देखने के लिए, और वो सिर्फ पैसा कमाने के लिए ट्रेनर और बड़े बड़े फैकल्टीज़ सिर्फ वीडियोज़ बना रहे हैं और लोग उसका views बढ़ा रहे हैं, जिसकी वजह से उनके account, bank account, bank balance उनका बढ़ रहा है और लोगों को लग ही नहीं रहा है कि हम उसके जाल में फंस गए हैं और बार बार उनके वीडियोज़ देखते रहते हैं, जिसकी वजह से उनको पता ही नहीं होता और बार बार उसका वीडियो देखते रहते हैं। जैसे यूपीएससी एस्पिरेंट, उनका सपना होता है कि हम अच्छे ऑफिसर बने और वो लबासना का आईएएस और आईपीएस ऑफिसर का कैसे वो गाड़ी का यूज़ करते हैं, कैसे उनके पीछे काफिला होता है, कैसे वो अपना पर्सनैलिटी डेवलप करते हैं, पर्सनैलिटी से कैसे ज़िंदगी जीते हैं, कैसे मज़ा से जीते हैं, उसके पास कैसे कैडर होता है, उसके पास ऑफिस कैसा होता है, उसके पास कैसे व्हीकल्स होता है, इस तरह की वीडियो बार बार देखते हैं, उसकी कैसी एंट्री होता है, इस तरह की वीडियो उनको उनका देखते रहते हैं, जिसकी वजह से वो बार बार उसी के ट्रैप में फंस जाते हैं और बहुत बड़ी ख्वाब देख लेते हैं। और बड़ी ख्वाब देखना गलत बात नहीं है, लेकिन क्या सिर्फ मोटिवेशन वीडियो देखते रहना है आपको, बल्कि आपको रियलिटी में जाकर आपको ग्राउंड रिपोर्ट करके आपको अपने फोकस करना है अपने पढ़ाई के प्रति। पढ़ाई ये ऐसी चीज़ है जो आपको आउटपुट देगा कि आप ऑफिसर बनने बनने लायक हैं या नहीं। ये तब पता चलेगा जब आप मॉक देंगे, आप अच्छे टेस्ट देंगे और उसका परफॉर्मेंस आपको अच्छा लगता है, तभी आपको ये मज़ा आएगा। तो ये बात आपको समझने की कोशिश करना चाहिए। आपको रियलिटी में आप कितना कैपेबल है, कितना स्ट्रेंथ है, उसका मुकाबले में आपको यूपीएससी ऑफिसर बनने लायक आपके अंदर क्षमता है या नहीं, ये तभी डिसाइड होगा जब आप एग्ज़ाम देते हैं, मॉक देते हैं, प्रैक्टिस बार बार करते हैं, बहुत अच्छे बुक्स आप एक लिमिट सोर्स को follow करते हैं, जिसकी वजह से आप के कैपेबल, आपका जो फोकस है, आपका फोकस डिसिप्लिन ही आपको काम आएगा, डेडिकेशन ही काम आएगा। आपको motivation videos देखकर आपको एनर्जी नहीं आएगा। तो ये आपको समझने के लिए ज़रूरी है, इसलिए मैंने इस वीडियो को बनाना आप लोगों के लिए सही समझा, ताकि आप लोग हमारी गलती और हमारे जो एक्सपीरियंस है उससे आप काफ़ी सीखें। क्योंकि एक दो साल तक बहुत सारे लड़का लोग देखते रहता है, जिसके बाद बाद में पता चलता है कि उसको ये चीज़ नहीं करना चाहिए। वीडियोस से बहुत सारे मोटिवेशनल वीडियो और इंस्पिरेशन वीडियो, मोटिवेशनल वीडियो और इंटरव्यू वीडियो नहीं देखना चाहिए। ये ऐसा वीडियो है, बहुत सारे वीडियो मिल जाएगा आपको और बहुत सारे views हैं। ये आप लोग ही भी views हैं, मतलब आप ही बार बार देखते हैं। और अच्छे अच्छे जो ऑफिसर हैं, लड़की में भी लड़का में भी, तो उसका भी वीडियो बार बार आपके देखने के लिए ललक होती है और आपको इस तरह का ऑफिसर बनने के लिए आपके अंदर इंस्पिरेशन पैदा होता है। और आप तैयारी में कम फोकस करते हैं और वीडियो देखने में ज़्यादा फोकस करते हैं, जिसकी वजह से आप बार बार असफल होते हैं। इस बात को ज़रूर सोचें और हमारे वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो शेयर भी करें, subscribe भी करें, ताकि ऐसे वीडियो हम आपको बनाकर आपके सामने पेश करते रहें। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।